हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, जो आज का टॉपिक है ना, क्षार धातुओं के रासायनिक गुण, क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री में दोस्तों आपका ये जो चैप्टर टेन का टॉपिक्स है और क्षार धातुओं के भौतिक गुण मैंने इसके पिछले वीडियो में अपलोड कर रखा है, आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो पहला नंबर है दोस्तों ऑक्सीजन या वायु के साथ क्रिया। क्षार धातुएं दोस्तों आप लोगों को पता होगा दोस्तों, पहला समूह का तत्व है, है ना, उसका ट्रिक भी मैंने बताया था, हेलिना की रूबी से फ्रेंडशिप या हलीना के रबकश फर, जो भी ट्रिक आपको अच्छा लगे दोस्तों उसे आप याद कर सकते हैं। मैं एक बार पुनः फार्मूला तो बता ही देता हूं कि कौन सा दोस्तों फार्मूला यूज करना है ट्रिक में। तो आप लोग हा ली न के रब कस फर, ऐसा दोस्तों आसानी से trick, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम। तो दोस्तों हालीना के रबकस फर, ये दूसरा ट्रिक है हेलीने की रूबी से फ्रेंडशिप। तो दोस्तों ये रहा ट्रिक और इन्हीं काम पड़ रहे रासायनिक अभिक्रिया या रासायनिक गुण। तो दोस्तों पहला है वायु के साथ क्रिया। तो दोस्तों क्षार धातुओं को पर्याप्त वायु या ऑक्सीजन के प्रवाह में जलाने पर एम टू ओ प्रकार का सामान्य ऑक्साइड प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? समान ऑक्साइड प्राप्त होता है। तो दोस्तों क्रिया करा देते हैं, जैसे अपने पास एम है, एम का मतलब होता है दोस्तों यहां पर क्षार धातुओं से है, ठीक है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो करा रहे हैं। तो दोस्तों क्या बनाएगा? एम टू ओ प्रकार का, एम टू ओ प्रकार का, ठीक है, ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर ऑक्सीजन दो है तो दो का मल्टीप्लाई कर दूं और यहां दो दो चार एम तो चार। अब एम का मतलब यहां कोई भी ले सकते हैं दोस्तों, लिथियम है, सोडियम है, है ना, कुछ भी ले लें, एक आध दो एग्जांपल के तौर पर इसको अपन समझ लेते हैं। तो सबसे पहले मैं ले लेता हूं दोस्तों लिथियम, यदि की, लिथियम की बात करूं और ऑक्सीजन से क्रिया कराऊं तो lithium oxide L I two O बनाएगा, बैलेंस ही तो कराना पड़ेगा मेरे भाई, ऑक्सीजन दो का दो मल्टीप्लाई और दोस्तों यहां पर चार का मल्टीप्लाई। इसके जगह मैं सोडियम ले लूं तो भी कोई दिक्कत नहीं, वही चार का मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों बनाएगा क्या, N A two O, valency के लिए टू का मल्टीप्लाई। इस प्रकार आप ले सकते हैं दोस्तों, है ना। और दोस्तों कुछ सुपर ऑक्साइड भी बनाते हैं। कैसे सुपर ऑक्साइड बनाते हैं? जैसे मैं कह दूं पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, तीन सुपर ऑक्साइड बनाते हैं। कैसे? देखिए सुपर ऑक्साइड का मतलब होता है दोस्तों पोटेशियम की क्रिया करा दो ओ टू, सीधा के ओ टू बनाता है। ये दोस्तों सुपर ऑक्साइड है, पोटेशियम सुपर ऑक्साइड है, ठीक है। यदि मैं करा दूं क्रिया रुबिडियम से तो आरबी प्लस ओ टू, तो रुबिडियम दोस्तों आरबी ओ टू, ये सुपर ऑक्साइड कहलाते हैं। क्लियर है ना। और दोस्तों यदि मैं सीजियम की क्रिया करा दूं C S plus O two, तो ये दोस्तों यहां पर सी एस ओ टू, ये सुपर ऑक्साइड कहलाते हैं, ठीक है। तो ये जो तीन तत्व हैं क्षार धातुओं में, तो वो दोस्तों सुपर ऑक्साइड बनाते हैं। तो पहला नंबर आप लोगों को समझ में आ गया होगा, है ना। और कई लोग कहते हैं स्क्रीनशॉट के लिए समय दिया करें, जैसे वीडियो रुका हुआ है पुश करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आगे मैं कर देता हूं पुश, ये रहा पूरे रासायनिक अभिक्रियाएं पहले नंबर का, ठीक है।
तो अगला दोस्तों अपना है जल से क्रिया। जल के साथ क्रिया करके क्या बनाता है? तो दोस्तों क्षार धातुएं जल के साथ क्रिया करके संगत हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, ठीक है, और दोस्तों हाइड्रोजन मुक्त करते हैं। तो जैसे मैं यदि फार्मूले के तौर पर बात करूं तो एम है आपके पास क्षार धातुएं और इसकी क्रिया दोस्तों एच टू ओ से यदि अपन कराएं तो क्या बनाएगा मेरे भाइयों, एम ओ एच हाइड्रोक्साइड, और दोस्तों एच टू जो है मुक्त करते हैं। अब यदि बैलेंसिंग की जाए तो दोस्तों यहाँ हाइड्रोजन दो और दो यहाँ पर सिंगल है तो तीन हो गए, यहाँ पर दोस्तों कितना है तो यहाँ पर है दो है, तो यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई कर दे, दो दूनी चार हो गए, तो यहाँ दो एक तीन, तो दो का मल्टीप्लाई कर दे चार हो गए। और दोस्तों ऑक्सीजन भी अपना कंप्लीट हो गया, एम यहाँ पर दो है तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ कर दें, तो इस प्रकार से ये बैलेंसिंग कंप्लीट हो गया। और अब क्रिया करा दो, कोई भी दो क्षार धातु लिथियम की क्रिया करा दो और सोडियम की क्रिया, दो का मल्टीप्लाई करेंगे इसी प्रकार, और टू एच टू ओ लेंगे दोस्तों, तो ये क्या बनाएगा यार, lithium hydroxide L I O H बनाएगा। और दोस्तों ये क्या बनाएगा, एन ए ओ एच, साथ में जो है हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं, बैलेंसी के तौर पर टू का मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। तो जल के साथ क्रिया करके दोस्तों हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। देखिए आपके बुक्स में खूब सारा लिखा रहता है दोस्तों, है ना, कि ये जलयोजन ऊर्जा के आधार पर क्रिया करता है, कैसे होता है, है ना। अब दोस्तों समूह में ऊपर से चलने पर इसमें से क्या होता है कि क्रियाशीलता बढ़ती है, और साथ में दोस्तों ये एक प्रकार का ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है। तो पेपर में आएगा यार तो इतना लंबा चौड़ा आपको नहीं सोचना है, ठीक है। दो लाइन हिंदी लिखो और उसकी समीकरण दो, ताकि दोस्तों कम समय में आप पूरा कर पाओ ना यार, नहीं तो आप पूरा यदि लिखते रहो, रह जाओगे तो फिर पूरा कंप्लीट ही नहीं होगा, ठीक है। तो यदि जल से क्रिया आ गया, ऐसा क्वेश्चन आता है कि क्षार धातुओं के निम्नलिखित से क्रिया कराइए, हाइड्रोजन के साथ क्रिया, जल के साथ क्रिया, है ना, या दोस्तों ऑक्सीजन के साथ क्रिया। इसी प्रकार से जैसे आ जाएगा अपचायक गुण समझाओ, ऑक्सीकारक गुण समझाओ, हैलोजन के साथ क्रिया, तो आप लोगों से बन जाना चाहिए। तो दूसरा नंबर क्लियर दोस्तों कि जल के साथ जब क्रिया करता है तो संगत हाइड्रोक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन मुक्त करता है, ठीक है, क्लियर। तो अब तीसरा देखना दोस्तों, हाइड्रोजन के साथ क्रिया, क्लियर है। तो हाइड्रोजन के साथ क्रिया कराएंगे, अभी हमने ऑक्सीजन के साथ क्रिया करा दिया और जल के साथ क्रिया करा दिया, अब हमको हाइड्रोजन के साथ क्रिया कराना है। तो दोस्तों सभी क्षार धातुएं हाइड्रोजन के साथ क्रिया करके संगत धातु हाइड्राइड बनाते हैं। धातु हाइड्राइड जिसे सोडियम हाइड्राइड हो गया, लिथियम हाइड्राइड हो गया, है ना, पोटेशियम हाइड्राइड हो गया, डायरेक्ट हाइड्राइड का निर्माण करती हैं। हम दोस्तों यदि फार्मूले के तौर पर यम लें, है ना, और एच टू से क्रिया करा रहे हैं, तो दोस्तों यहां पर क्या बनाएगा, सीधा एम एच बनाएगा। बैलेंसी कराएं तो दो का मल्टीप्लाई यहां और दो का मल्टीप्लाई यहां करा दें। अब दोस्तों इसमें लिथियम से सीजियम तक कुछ भी ले सकते हैं, जैसे लिथियम ले लें दोस्तों और इसकी क्रिया एच टू से करा दें तो L I H lithium hydride बनाएगा, टू का मल्टीप्लाई कर दें, यहां भी टू का मल्टीप्लाई, बैलेंस ही तो कराना पड़ेगा यार, क्लियर है।
और दोस्तों लिथियम की जगह क्या कुछ और नहीं ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं मेरे भाई, जैसे एन ए एच ले लेता हूँ, sorry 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 N A लेता हूँ, तो दोस्तों एच टू से क्रिया करके बनाएगा क्या, एन ए एच बनाएगा। दो हाइड्रोजन तो दो का मल्टीप्लाई, जब दो सोडियम हो गए दो का मल्टीप्लाई, बैलेंस ही कराते तो आता हो, आता होगा दोस्तों आप लोगों से। तो इस प्रकार मैं इसकी जगह सीजियम भी ले सकता हूँ, फ्रेंसियम भी ले सकता हूँ, क्लियर है ना। तो दोस्तों जो हाइड्रोजन के साथ क्रिया करती है ना धातुएं, तो दोस्तों धातु हाइड्राइड का निर्माण करते हैं, क्लियर है, धातु हाइड्राइड का निर्माण करते हैं, इतना आप लोगों से क्लियर होना चाहिए। और दोस्तों यदि मैं इसी धातु हाइड्राइड को जल से क्रिया करा दूं, है ना, यदि एक लाइन है ऐसा कि आप लोग समझ लें कि जो प्राप्त धातु हाइड्राइड है, प्राप्त धातु हाइड्राइड को जल से क्रिया कराने पर, जल से क्रिया कराने पर, करा दो मेरे भाई जल से क्रिया, चलो कराते हैं अपन। जैसे लिथियम हाइड्राइड हमें प्राप्त हुआ, H2O से क्रिया करा दिए तो मेरे भाई जानते हैं क्या बनेगा, LiOH बनेगा और H2 जो है बाहर हो जाएगा। जैसे आपके पास सोडियम हाइड्राइड है, इसकी क्रिया H2O से करा दो दोस्तों तो क्या बनेगा, लिथियम सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा और दोस्तों H2 जो है बाहर होगा। इस प्रकार से जो धातु हाइड्राइड है ना वो जल से क्रिया करके हाइड्रोक्साइड बनाती है, ठीक है ना। तो इतना क्लियर हो गया। चलते हैं दोस्तों अपना अगला नंबर कौन सा है, तो अगला दोस्तों हेलोजन के साथ क्रिया कराने वाले हैं अपन कि हेलोजन के साथ क्रिया कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है। अब हेलोजन क्या है मेरे भाई, तो हेलोजन का संकेत होता है एक्स, जिसको कहते हैं fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. तो चार अपन लेते हैं, एस्टाटीन नहीं लेते हैं क्योंकि रेडियो एक्टिव है तो ये क्रिया नहीं करता है। तो जो क्षार धातु है हेलोजन से क्रिया करके मेरे भाई डायरेक्ट एम एक्स प्रकार की यौगिक बनाते हैं। एम एक्स, एम मतलब क्या है, क्षार धातु, और एक्स का मतलब होता है दोस्तों हेलोजन तत्व। तो कोई भी ले लो, जैसे एम है अपने पास क्षार धातु और एक्स से क्रिया करके एम एक्स का निर्माण करते हैं। क्लियर दोस्तों। जैसे हम कुछ भी ले लें, जैसे दोस्तों एक्स सिंगल नहीं रहता, टू में रहता है तो टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, टू यहां पर हो जाएगा। जैसे सोडियम है दोस्तों और सी एल टू से क्रिया करा दो तो क्या बनेगा मेरे भाई, एन ए सी एल बनेगा, है ना। बैलेंसिंग कराने के लिए टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, बस कुछ भी नहीं है। जैसे मैं यदि लिथियम की क्रिया करा दूं ब्रोमीन से, बी are to से, तो दोस्तों लिथियम ब्रोमाइड बनाएगा, टू का मल्टीप्लाई कर दो, ये कंप्लीट हो गया। क्लियर दोस्तों, इतना चीजें तो समझ गए होंगे। अब दोस्तों यदि मैं ये जो प्राप्त है आपके पास हेलाइड प्राप्त हो गया दोस्तों, है ना, ये जो क्षारीय हेलाइड प्राप्त हो गया, इसकी क्रिया दोस्तों मैं किसी भी जैसे हाइड्रोक्साइड से करा दूं या किसी ऑक्साइड से क्रिया करा दूं तो दोस्तों इनके जो यौगिक होते हैं वो धातु ऑक्साइड और कार्बोनेट से दोस्तों और कुछ यौगिक जैसे कार्बन डाइऑक्साइड परिवर्तित हो जाता है। जैसे एक रिएक्शन में करा के दिखा देता हूं। जैसे आपके पास दोस्तों लिथियम हाइड्रोक्साइड है, लिथियम हाइड्रोक्साइड, क्लियर है। इसकी क्रिया मैंने किसके साथ करा दिया, मैं यदि करा दूं दोस्तों हेलोजन अम्ल के साथ, कुछ भी ले लूं हेलोजन अम्ल, जैसे एच सी एल ही करा देता हूं, ये क्षारीय धातु है और दोस्तों ये क्लोरीन है, तो एच सी एल से करा तो ये क्या बनेगा आप ही बताओ। तो दोस्तों जो ये बनेगा तो ये पहले एल आई जो है सी एल से क्रिया कर ले तो एल आई सी एल बना लेगा, और दोस्तों जो एच है वो ओ एच से क्रिया कर क्या बना सकता है, एच टू बना सकता है। तो इस प्रकार से यौगिक आपस में करा सकते हैं। जैसे मैं क्षारीय कार्बोनेट कुछ भी ले लूं, जैसे सोडियम कार्बोनेट लेते तो A N A two C O three, ये सोडियम कार्बोनेट है मेरे भाई, इसकी क्रिया मैं हेलोजन अम्ल से करा दूं यार, जैसे एच सी एल से करा दूं तो क्या बनेगा आप ही बताइए, एन ए सी एल बनेगा कि नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा, ये एन ए नेगेटिव भाग से क्रिया करेगा। टू का मल्टीप्लाई कर देते हैं क्योंकि दो सोडियम है। साथ में दोस्तों जो आपका सी ओ टू बचेगा, सी ओ टू, और दोस्तों जब यहां टू का मल्टीप्लाई करेंगे क्लोरीन के लिए तो यहां दो हाइड्रोजन हो जाएंगे तो एच टू ओ बना लेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये यौगिक बना सकते हैं। तो चार रासायनिक अपक्रिया हो गए हैं और जो कि मोस्ट मोस्ट है, है ना, सारे के सारे। और दोस्तों अपचायक प्रकृति भी होता है, तो बस आपके सिलेबस में इन चारों को दोस्तों अच्छे से पढ़ लेनी है, है ना। और जैसे ऑक्सी अम्ल से क्रिया होता है तो बस चार पढ़ लो, बस हो गया, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने करा दिया है, आशा करता हूं आप सब इसे अच्छे से तैयार कर लेंगे। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।